हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Choudhary आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन की प्लेटफॉर्म बुक के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर है आज का Simple Interest, जिसका लेवल वन देख रहे हैं और उसका पार्ट हम देख रहे हैं वन। तो पहले थोड़ा सा Simple Interest होता है क्या उसको देख लेते हैं, फिर इसके क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, Simple Interest के बारे में बात करें, जिसे हम क्या कहते हैं, साधारण ब्याज या सरल ब्याज, कुछ भी कह सकते हैं। दो तरह का इंटरेस्ट होता है, एक तो सिंपल और एक कौन सा आपका कंपाउंड, सरल ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज। तो Simple Interest किसके बराबर होता है, principal time rate of interest upon कितना, वन हंड्रेड। ठीक है, पीटीआर बटा सौ, मूलधन इंटू समय इंटू दर बटा में। चलिए, <clears throat> जिस प्रकार से हम प्रॉफिट एंड लॉस में सीपी को, क्रय मूल्य को सौ प्रतिशत माना करते थे, जिस प्रकार से हम डिस्काउंट में अंकित मूल्य मार्क प्राइस को सौ प्रतिशत माना करते थे, क्योंकि प्रॉफिट किस पर होता था, प्रॉफिट या लॉस जो भी होता था क्रय मूल्य पर, ठीक है। डिस्काउंट किस पर होता था, एमआरपी पर। वैसे ही Simple Interest जो हमारा चैप्टर है उसमें हम प्रिंसिपल मतलब मूलधन को प्रतिशत में कितना मानेंगे, सौ प्रतिशत। ठीक है, ऐसा क्यों, सिंपल हिसाब है। फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी को बीस हजार रुपए उधार दिए, उधार दिया मतलब ये मेरा क्या है, मूलधन है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैंने तीन वर्ष के लिए उधार दिया, तो ये मेरा समय हो गया तीन वर्ष। मैंने पांच प्रतिशत की दर से उधार दिया, ये मेरे ब्याज की दर हो गई। हमेशा ध्यान रखिएगा, Simple Interest में जो दर होगी वो दर प्रति वर्ष होगी, हर एक साल की होगी, अर्धवार्षिक, त्रैमासिक, हाफ ईयरली, क्वार्टरली ऐसा कुछ नहीं होगा। ये होता है आपके चक्रवृद्धि ब्याज में। ठीक है, तो मैंने बीस हजार रुपए दिए हैं, तीन साल के लिए दिए हैं, पांच प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से उधार दिए हैं। तो अगर मैं देखूं इस फॉर्मूले से Simple Interest कितना आएगा, मूलधन समय दर बट्टा में कितना, ये कैंसिल, पांच का तीन से पंद्रह, पंद्रह का डबल कितना तीस, और जीरो कितने लग गए आपके। ठीक है, तो तीन हजार रुपए हमारा क्या आएगा, Simple Interest आएगा फॉर्मूले से। बिना फॉर्मूले के देखता तो भी आ जाता, कैसे देखिएगा, वो जो मैं बताने जा रहा हूं वो भी फॉर्मूला ही है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिएगा, आपको पता है जैसा कि जो आपका मूलधन होता है उस पर जो ब्याज मिलता है वो आपका हमेशा सरल ब्याज, साधारण ब्याज या Simple Interest होता है। जबकि चक्रवृद्धि ब्याज जब हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे चक्रवृद्धि ब्याज कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है, ब्याज पर ब्याज मिलता है। जैसे डिस्काउंट में सक्सेसिव डिस्काउंट पढ़ा था हमने, डिस्काउंट पर डिस्काउंट मिलता था, वैसे ही ये जो आपका चक्रवृद्धि ब्याज है जो चक्रवृद्धि ब्याज हम पढ़ेंगे ये तो Simple Interest है, सरल ब्याज है। जब चक्रवृद्धि ब्याज हम पढ़ेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट हम पढ़ेंगे, तो चक्रवृद्धि ब्याज में होता है ब्याज पर ब्याज में, ठीक है, और सरल ब्याज मतलब केवल और केवल मूलधन पर ब्याज में। तो बीस हजार मेरा मूलधन है, इसी पर मुझे तीन साल तक पांच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब मूलधन कितना है, बीस हजार, हर साल कितना ब्याज मिलेगा, पांच प्रतिशत। पांच प्रतिशत किसका मिलेगा, जितना प्रिंसिपल है, मूलधन है उसका, तीन साल तक मिलेगा। पांच, पांच और पांच, टोटल पंद्रह प्रतिशत हो गया। तो इसका मतलब जो मूलधन है आपका बीस हजार, उसका पंद्रह प्रतिशत जो है वो आपका क्या होगा, ब्याज। तो ये से ये कैंसिल हो गया, तो पंद्रह का दो सौ से गुणा कर लेंगे हम, तो देख सकते हैं कितना आ जाएगा। पंद्रह का दो से किया तीस, और फिर वही दो जीरो, तो वही चीज आ रही है तीन हजार। तो ये भी फॉर्मूला है, यहीं से आया है, लेकिन इसमें फॉर्मूले के थ्रू नहीं समझा, सिंपल सा लॉजिक हमने समझा कि बीस हजार रुपए पर आपको ब्याज लेना है, हर साल पांच प्रतिशत लेना और तीन साल तक लेना है, तो पांच दस पंद्रह, टोटल पंद्रह प्रतिशत ब्याज लोगे। ये पंद्रह प्रतिशत होगा कौन सी रकम का, जो उधार दिया है उसका, या जो बैंक में जमा कराया है उसका कह दीजिए। तो बीस हजार का पंद्रह प्रतिशत निकाला, तीन हजार आया, और अगर फॉर्मूले में जाएं तो भी वही बात। अब एक चीज और देखिएगा, जैसा कि मैंने आपको कहा कि हमेशा आपको मूलधन को, प्रिंसिपल को कितना मानना है, सौ प्रतिशत मानना है। क्यों? क्योंकि अगर मैंने किसी को बीस हजार रुपए उधार दिए हैं तो मुझे पता है बीस हजार के बीस हजार तो वापस आएंगे ही, क्योंकि उधार दिए हैं तो जितना उधार लेकर गया उतना तो वापस देगा ही। तो बीस हजार, बीस हजार का प्रतिशत में कितना हो गया, सौ प्रतिशत, तो सौ प्रतिशत तो वापस आएगा ही, ठीक है। तो इसका मतलब इसके अलावा जो आएगा, जैसे कि यहाँ पर इसके अलावा पंद्रह प्रतिशत आया, वो मेरा क्या होगा, ब्याज होगा। तो अगर मैं मूलधन को सौ प्रतिशत मानते हुए इस सवाल को करूं तो आंसर मेरा सेम आएगा क्या? बिल्कुल। मैंने मूलधन को कितना मानने को कहा है आपको, सौ प्रतिशत। तो मूलधन कितना है, बीस हजार, जो कि प्रतिशत में कितना है, सौ। तो मैं लिख सकता हूं सौ प्रतिशत रुपए में किसके बराबर है, बीस हजार। एक प्रतिशत का मान कितना हुआ, एक का मान निकालना, एक एक नियम से सौ कहां चला जाएगा, नीचे। तो एक का मान हुआ बीस हजार बटा सौ। क्या हमें एक प्रतिशत चाहिए क्या? नहीं। हमें क्या निकालना है, ब्याज, जो कि मैं देख सकता हूं जितना समय है और जितनी दर है उनका गुणा कर दूं तो मुझे मिलने वाला प्रतिशत ब्याज पता चल जाएगा। तो मुझे वैल्यू किसकी निकालनी है, पंद्रह प्रतिशत। तो ये तो एक प्रतिशत का मान है, पंद्रह का मान कितना होगा, पंद्रह से गुणा कर, सेम वही आ रहा है कितना, तीन हजार। ठीक है, तो आप फॉर्मूला याद करें या फिर ये जो मैंने आपको परसेंटेज वाला तरीका समझाया उससे करें, एक ही बात। तो ये तो हो गया हमारा मूलधन और मिलने वाला उस पर सरल ब्याज, साधारण ब्याज, Simple Interest. अब बात करते हैं मिश्रधन की अमाउंट के बारे में। मिश्रधन क्या होता है देखिएगा।
मिश्र धन का मतलब जिसे हम अमाउंट कहते हैं, वो होता है जितना पैसा हमने दिया है उधार, या जितना पैसा हमने किसी बैंक में डाला है, या जितना पैसा हमने किसी योजना या स्कीम में लगाया है, वो प्लस उस पर जो वापस हमको ब्याज मिल रहा है, रिटर्न मिल रहा है, हमारा एज अ प्रॉफिट है, हमारा लाभ है, वो उनको मिलाने पर, जोड़ने पर हमको क्या मिलता है, मिश्र धन। जैसे कि बीस हजार रुपए मैंने किसी को उधार दिए तो बीस हजार के बीस हजार तो वापस आएंगे ही, ठीक है, उस पर तीन हजार और वो मिलाकर देगा सामने वाला, तो इसका मतलब मैं ये देख सकता हूं कि बीस हजार और तीन हजार ये हमारे कितने हो गए, तेईस हजार। तो इसका मतलब तेईस हजार हमारा क्या हो गया, मिश्र धन हो गया, अमाउंट हो गया। बीस हजार जितना दिया और तीन हजार उस पर हमको फायदा हुआ जो कि हमारा सरल ब्याज था, तो जितना हमने दिया और जितना सामने वाले ने अपनी जेब से मिलाया वो हमारा क्या कहलाता है, मिश्र धन मतलब अमाउंट। तो इसको परसेंटेज के हिसाब से भी देख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसा कि मैंने कहा सौ प्रतिशत आपका क्या होगा, सौ प्रतिशत आपका होगा क्या, मूलधन। तो अगर इसको परसेंटेज के हिसाब से ही देखें तो देखिएगा इसी के लिए, इसी एग्जाम्पल को देखते हैं। जैसे कि इसी एग्जाम्पल में आपको मिश्र धन निकालना है तो दो तरीके हैं, मूलधन है आपके पास, ब्याज निकाल लो, मूलधन में ब्याज जोड़ लो, जैसे कि मैंने जोड़ा है तेईस हजार आंसर आ गया। नहीं तो दूसरा तरीका एक हम ये भी कर सकते हैं कि हमें पता है मूलधन कितना है, सौ प्रतिशत, तो सौ प्रतिशत है मूलधन का मान जो कि रुपए में कितना है, बीस हजार। तो एक प्रतिशत कितना होगा, बीस हजार बटा सौ। ये तो एक का मान आया। क्या आपको एक का मान पूछ रहा है क्या? नहीं, आपको पूछ रहा है क्या मिश्र धन अमाउंट, और मिश्र धन क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज। तो मूलधन को कितना मान रहे हैं हम, सौ प्रतिशत, ठीक है, और ब्याज में कितना देख पा रहा हूं, पंद्रह प्रतिशत, तो सौ और पंद्रह कुल मिलाकर कितना आएगा वापस मेरी जेब में, एक सौ पंद्रह प्रतिशत। तो एक का मान इतना है, मुझे मान निकालना एक सौ पंद्रह का, तो एक सौ पंद्रह से मैं कर दूंगा इसको गुणा, ये डबल से ये डबल चला गया, एक सौ पंद्रह का डबल कर लेते हैं, कितना हो गया दो सौ तीस, और जीरो कितने हैं आपके पास, दो और है, तो तेईस हजार रुपए हम कह सकते हैं हमारा आंसर। ठीक है, चलिए तो ये था हमारा थोड़ा बहुत जो बेसिक हमने पढ़ा सरल ब्याज, Simple Interest, उसके बारे में। अब करते हैं इसके क्वेश्चन से स्टार्ट। आपको कह रहा है पंद्रह सौ रुपए की कोई धनराशि दो भागों में इस प्रकार उधार दी जाती है कि एक भाग पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से पांच वर्षों का साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर साढ़े बारह प्रतिशत।
वार्षिक दर से चार वर्षों के साधारण ब्याज के बराबर होता है, तो बताइए साढ़े बारह प्रतिशत पर उधार दी गई धनराशि कितने रुपए है? बता सकते हैं। टोटल हमारे पास कितना है मूलधन? पंद्रह सौ रुपए। उसको दो भागों में तोड़ा हमने, P1 और P2, प्रिंसिपल फर्स्ट और प्रिंसिपल सेकंड, पहला मूलधन और दूसरा मूलधन। पहला मूलधन जो है उस पर 10 प्रतिशत है दर और पांच वर्ष का है, तो मैं देख सकता हूं हर साल दर कितनी है, वार्षिक लिखा हुआ है, नहीं भी लिखा हुआ हो तो भी आपको वार्षिक ही मानना है। हाफ ईयरली, क्वार्टरली, अर्धवार्षिक और त्रैमासिक इसमें नहीं, चक्रवृद्धि ब्याज में कंपाउंड इंटरेस्ट में पड़ेगी। ठीक है, दस प्रतिशत वार्षिक लिखा हुआ है, ठीक है, दस प्रतिशत ही लिखा हुआ होता तो बाई डिफॉल्ट मतलब अपने आप से हम उसको वार्षिक मानते। दस प्रतिशत हर साल मिलेगा, पांच साल तक मिलेगा, तो टोटल ब्याज कितना मिलेगा? पचास प्रतिशत। तो इसका मतलब मूलधन कितना है पहला P1, पचास प्रतिशत ब्याज तो मिलेगा, लेकिन ये पचास प्रतिशत ब्याज मिलेगा किस पर? जितना मूलधन है उस पर। जैसे कि पिछले वाले में पंद्रह प्रतिशत था तो वो पंद्रह प्रतिशत किसका था? बीस हजार रुपए जो हमारा मूलधन था उसका। तो अभी मूलधन P1 मान रखा है तो उसका आपका पचास प्रतिशत क्या होगा? ब्याज। तो P1 का पचास प्रतिशत होगा सरल ब्याज फर्स्ट वाली कंडीशन। सेकंड में ये कह रहा है साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक है, चार वर्षों की बात कर रहा है, तो मैं देख सकता हूँ साढ़े बारह एक साल में है, चार साल में कितना होगा? साढ़े बारह का चार से गुणा कर लेते हैं, तो साढ़े बारह का चार से गुणा करूंगा तो ये भी पचास आया। तो इसका मतलब जो दूसरा वाला प्रिंसिपल है P2, उसका पचास प्रतिशत हमें ब्याज मिलेगा सेकंड वाली कंडीशन में। ठीक है, तो ये और ये ब्याज प्रश्न के अनुसार क्या है आपस में बराबर, तो कर लेते हैं बराबर। ये लीजिए कर लिया, कैंसिल होने के लिए तो ये पूरा ही कैंसिल हो गया, तो P1 अपॉन P2 कुछ बचा ही नहीं, मतलब एक अनुपात एक बचा। तो कुल मिलाकर ये जो पंद्रह सौ रुपए टोटल प्रिंसिपल है उसको P1 और P2 में तोड़ना है और वो तोड़ेंगे एक अनुपात एक में, इसका मतलब बराबर। तो आपको पहला मूलधन पूछे तो भी साढ़े सात सौ और दूसरा पूछे तो भी साढ़े सात सौ। आपको पूछ रहा है साढ़े बारह प्रतिशत पर उधार दी गई धनराशि, मतलब वो मूलधन क्या था, तो साढ़े बारह प्रतिशत के लिए अगर आप देखो तो P2 है, ठीक है, P2 का रेशियो देखो तो कितना है, वन है, तो इसका आंसर हो जाएगा कितना, सेवन फिफ्टी, सात सौ पचास रुपए, क्योंकि एक अनुपात एक में है तो दोनों बराबर हो गए, तो पंद्रह सौ के दो बराबर टुकड़े क्या होंगे, साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है दूसरा सवाल देखिए, सत्रह सौ पचास रुपए मूलधन पर सात वर्षों के बाद एक निश्चित ब्याज की रकम प्राप्त, ठीक है, प्रिंसिपल आ गया सत्रह सौ पचास, सात वर्षों के बाद में एक फिक्स आपको Simple Interest मिल जाएगा, कितना मिलेगा वो नहीं पता है लेकिन मिलेगा ये लिखा हुआ। यदि ब्याज की दर दो प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो अब और कितना अधिक ब्याज प्राप्त किया जा सकता है।
देखिएगा, आपको ये यूं कह रहा है कि सात वर्ष, सत्रह नहीं है, सात वर्ष है, सत्रह सौ पचास रुपए है, सात वर्ष के बाद एक निश्चित ब्याज की दर प्राप्त होगी, ब्याज की राशि प्राप्त होगी। अगर ब्याज की दर दो प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो अब और कितना अधिक धन जो है वो प्राप्त किया जा सकता है। तो हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि हमारा प्रिंसिपल कितना है, सत्रह सौ पचास रुपए है, वो सौ प्रतिशत के बराबर मानना है, तो एक प्रतिशत का मान कितना होगा, सत्रह सौ पचास बटा सौ। क्या हमें एक प्रतिशत का मान चाहिए? नहीं, हमें तो ये बताना है कि हर साल अगर दो प्रतिशत हमने ब्याज की दर बढ़ा दी तो अब पहले से कितना ज्यादा ब्याज हमें मिलेगा। हर साल दो प्रतिशत बढ़ेगी, सात साल का काम है तो हर साल दो प्रतिशत, तो हर साल दो प्रतिशत के हिसाब से सात साल में कितने प्रतिशत ब्याज बढ़ेगा, चौदह प्रतिशत। तो ये एक प्रतिशत का मान है, हमें यही बताना है कि कितना बढ़ेगा, तो चौदह प्रतिशत का मान आपको बता बता सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, और मैं कैंसिल कर सकता हूँ इसको सात, और ये कैंसिल कर सकता हूँ मैं पाँच, पाँच से इसको कर सकता हूँ, पाँच से गया तीन बार पंद्रह, फिर पच्चीस, तो ये गया पाँच। पैंतीस का सात से गुणा करना है, कर लेते हैं, सात का पाँच से पैंतीस, फिर तीन, सात का तीन से इक्कीस, और तीन कितना हो गया आपके चौबीस, दो सौ पैंतालीस, मतलब तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरे के बारे में। वैभव ने चार सौ रुपए साधारण ब्याज की दर पर दो वर्षों के लिए सौरभ को उधार दिए और सौ रुपए उसी दर पर तीन वर्षों के लिए शौकत अली को उधार दिए। यदि उन दोनों ने कुल मिलाकर उसको पचपन रुपए का ब्याज दिया हो तो बताइए ब्याज की दर क्या थी। जितना ब्याज की दर उसने सौरभ को दिया है उतनी ही ब्याज की दर पर उसने शौकत अली को दिया। ठीक है, चलिए, तो वैभव है, इसने सौरभ को दिया कितना, चार सौ रुपया। <coughs> कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं पता है। ठीक है, चलिए चार सौ रुपए दिया है, दो साल के लिए दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है ये नहीं पता, तो ये मिलने वाला ब्याज हो गया वैभव को किससे, सौरभ से। सौरभ से कितना ब्याज मिलेगा, इतना। अब आपको ये कह रहा है कि शौकत अली जो है, शौकत अली से भी वैभव को ब्याज मिल रहा है, कितना मिलेगा, मूलधन कितना है सौ, समय कितना है तीन, ब्याज की दर नहीं पता, बटा में कितना, पीटीआर बटा सौ, मूलधन इंटू समय इंटू दर बटा सौ। तो ये ब्याज मिलेगा वैभव को शौकत अली से और ये ब्याज मिलेगा वैभव को सौरभ से। तो कितना है ये लीजिए, ये आ गया कितना आपके एट आर, ये लीजिए, ये कितना आ गया आपके थ्री आर. तो इसका मतलब इतना ब्याज मिलेगा वैभव को सौरभ से और इतना ब्याज मिलेगा वैभव को शौकत अली से। कुल मिलाकर कितना है, ऐड कर लो इनको, तो आठ और तीन कितना आ गया, ग्यारह आर. वो रुपए में कितना है आपके पास, पचपन रुपए। तो बस आंसर भी आ गया हमारा। रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछी थी, पांच प्रतिशत आ चुकी है, जो कि मैं देख सकता हूं तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं चौथे के बारे में। एक व्यापारी ने दो साहूकारों से कुल दो हजार रुपए कर्ज लिया है। एक कर्ज आठ प्रतिशत वार्षिक और दूसरा कर्ज छह प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज पर लिया है। एक वर्ष के बाद उसने कुल जो है एक सौ छत्तीस रुपए दे दिए हो, तो बताइए कि व्यापारी ने आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कितनी राशि उधार ली थी। इसको एलिगेशन मेथड से करेंगे, मिश्रण विधि से। देखिएगा, पहले तो कुल मिलाकर ब्याज कितना, एक सौ छत्तीस रुपए, ठीक है। चलिए इसको बाद में देखते हैं, पहले मेथड ही लगा लेते हैं, फिर इसकी जरूरत कहाँ पड़ेगी वो समझा दूंगा। तो फर्स्ट और सेकंड दो साहूकारों से लिए हैं, कुल मिलाकर दो हजार रुपए का कर्ज लिया है। एक को दे रहा है आठ प्रतिशत और दूसरे को दे रहा है छह प्रतिशत। क्या यहाँ पर बोल रखा है क्या एक वर्ष बाद? चलिए समय बता रखा है एक वर्ष बाद, तो इसका मतलब पहले वाले साहूकार को कितना ब्याज देगा, आठ प्रतिशत की दर से एक साल में आठ प्रतिशत ही देगा। दूसरे वाले साहूकार को कितना ब्याज देगा, छह प्रतिशत की दर से एक वर्ष में छह प्रतिशत ही देगा। चलिए तो दोनों को कुल मिलाकर कितना देगा, तो यहाँ पर भी लिखना पड़ेगा जितना होगा वो प्रतिशत में ब्याज की दर। तो प्रतिशत में तो नहीं है, कुल ब्याज हमें पता है वो रुपए में है, जो कि कितना एक सौ छत्तीस। तो एलिगेशन मिश्रण विधि लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं ये आठ प्रतिशत है, ये छह प्रतिशत है, क्या एक सौ छत्तीस रुपए लिख सकते हैं क्या यहाँ पर? नहीं, क्योंकि तीनों जो चीजें लिखी जाती है वो तीनों सेम होनी चाहिए। अगर ये प्रतिशत में है तो ये भी प्रतिशत में ही होना चाहिए, ये रुपए में होते तो ये एक सौ छत्तीस रुपए हम लिख देते। कुल मिलाकर एक सौ छत्तीस का ब्याज है, एक साल का ही है, ठीक है। तो एक सौ छत्तीस का ब्याज है किस पर, दो हजार पर। मुझे प्रतिशत में निकालना है तो गुणा में क्या कर लूंगा, सौ। तो मैं देख सकता हूँ डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो गया, एक सौ छत्तीस है और ये कितना है, इसको कैंसिल कर लेते हैं तो कितना बनेगा, ये अड़सठ पॉइंट लग जाएगा। तो 6.8% हम कह सकते हैं कि कुल मिलाकर जो ब्याज है वो ब्याज होगा दोनों साहूकारों के लिए, ठीक है, जो कि उस आदमी द्वारा दिया जाएगा। तो इसका मतलब 6.8% हम बीच में लिख सकते हैं। इन दोनों का अंतर 0.8, ठीक है। जैसा कि आपको पता है एलिगेशन मेथड में हमने प्रॉफिट एंड लॉस में भी लगाया है, ये डिस्काउंट में भी देखा था। तो यहाँ पर इन दोनों का अंतर आएगा, अंतर मतलब बड़े में से छोटे को कम कर दिया, यहाँ पर इन दोनों का अंतर आएगा तो बड़ा ये है छोटा ये, तो इसमें से इसको कम कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, पॉइंट दो करोगे तो सात और ये एक पॉइंट दो।
अब हमें लेना है इनका रेशियो। पॉइंट से पॉइंट गया, चार से गया ये दो और ये चार से गया तीन, तो हमारे पास अनुपात आ गया दो अनुपात। ये अनुपात किसका होता है? एलिगेशन मेथड जब हम पढ़ते हैं तो देखते हैं, हमने प्रॉफिट एंड लॉस में भी लगाया था। तो जो ये रेशियो आता है वो किसका होता है? जहां पर ये चीज सारी हो रही है, जिस पर हो रही है उसका रेशियो होता है। तो ये क्या है? सरल ब्याज है। तो सरल ब्याज जैसा कि आपको पता है किस पर मिलता है आपको, आपको मिलता है मूलधन पर। तो ये जो दो मूलधन है उनका हमारा क्या है यहाँ पर अनुपात। तो टोटल कितना है? दो हजार रुपए हमारा मूलधन। नीचे अनुपातों का टोटल दो और तीन कितना? पांच। किसके बारे में पूछ रहा है आपको? आपको पूछ रहा है आठ प्रतिशत वाली के बारे में। आठ प्रतिशत के लिए कितना है? दो, तो गुणा में कितना आ जाएगा? दो। कितना आ गया? आठ सौ रुपए। आठ सौ रुपए में देख सकता हूं पहला ऑप्शन मेरा बिल्कुल सही। चलिए, अगर ये दूसरी छह प्रतिशत वाली के लिए पूछता तो गुणा में क्या कर देते? तीन, आंसर आ जाता बारह सौ रुपए। चलिए, ये था क्वेश्चन नंबर फोर। बात करते हैं नेक्स्ट फाइव के बारे में। क्या कह रहा है पांचवा? कोई धन एक निश्चित ब्याज की दर पर उधार दिया जाता है, यदि मूलधन को 20 प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो दर को कितना कम करना पड़ेगा ताकि दिए गए वर्षों में पहले जितना ही ब्याज प्राप्त हो। देखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन हमने परसेंटेज में बहुत किए कि किसी आयत की लंबाई को इतना प्रतिशत बढ़ा दें तो चौड़ाई को कितने प्रतिशत कम करें ताकि पहले जितना ही उसका क्षेत्रफल रहे। किसी आदमी की इतने प्रतिशत आपके वेतन जो है, पेमेंट जो है बढ़ जाता है तो फिर से कितने प्रतिशत कम करें कि उसका पेमेंट पहले जितना ही हो जाए। तो कुल मिलाकर ये है, जब एक बार चीज बढ़ाकर वापस कम करने को कहे या फिर कम करके फिर बढ़ाने को कहे, तो आपको मैंने परसेंटेज में सिंपल सा एक तरीका बता रखा है। पूछा तो प्रतिशत में ही है तो गुणा में सौ करना ही। पूरे क्वेश्चन में प्रतिशत कितना दे रखा है? बीस, उसे लिख लो ऊपर। फिर क्या पूछा उसे छोड़िए, ये बीस किसका है? बढ़ाने का। बढ़ाने का है तो नीचे बीस जोड़कर लिख लो सौ में। बीस प्रतिशत है, ठीक है। तो बीस प्रतिशत मैंने आपको कहा था जो परसेंटेज दे रखा है वो ऊपर लिख लो। अब ये बीस प्रतिशत किसका? बढ़ाने का। तो बढ़ाने का है तो नीचे क्या लिख लेंगे? सौ में बीस जोड़कर एक सौ बीस। घटाने का होता तो सौ में से बीस घटाकर नीचे लिख लेते अस्सी। ये कैंसिल हो रहा है। एक बटा छह का परसेंटेज वैल्यू अगर मैं देखूं तो एक बटा छह का प्रतिशत में मान होता है सोलह से ही दो बटा तीन प्रतिशत। इसका मतलब सेकंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो। चलिए, ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर छठा देखिए, कोई धन तीन वर्षों के लिए एक खास ब्याज की दर पर उधार दिया गया, यदि ब्याज की दर छह प्रतिशत वार्षिक कम होती तो नब्बे रुपए कम ब्याज के प्राप्त होते, तो वह धन कितना है? बता सकते हैं आराम से, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए कोई धन तीन वर्षों के लिए खास ब्याज की दर पर उधार दिया गया, ठीक है, यदि ब्याज की दर छह प्रतिशत वार्षिक कम होती, छह प्रतिशत वार्षिक कम होती तो नब्बे रुपए कम मिलते। इसका मतलब हर साल छह प्रतिशत कम हो रहा है, तो तीन वर्ष में अगर मैं देखूं तो ब्याज की दर कितनी कम होती? एक साल में छह प्रतिशत कम हो रही है तो तीन साल तक ब्याज का मामला है तो अठारह प्रतिशत कम होती। तो मैं देख सकता हूं प्रतिशत में ब्याज कितना कम हो रहा है अठारह, और रुपए में कितना कम हो रहा है नब्बे। तो मैं कह सकता हूं ये अठारह प्रतिशत जो है रुपए में किसके बराबर है नब्बे रुपए के, तो एक प्रतिशत किसके बराबर होगा नब्बे बटा अठारह के। क्या हमें एक प्रतिशत के बारे में पूछा है क्या? नहीं, हमें तो क्या पूछ रहा है वो मूलधन का मान, और मूलधन को हम कितना मानते हैं सौ प्रतिशत। ये मान एक का है तो सौ का कितना होगा सौ से गुणा कर, ये कैंसिल हो रहा है पांच बार, तो कितना आ गया पांच सौ रुपए हमारा प्रिंसिपल। ठीक है, चलिए ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसका आंसर आया ए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, मोहन आठ सौ रुपए को दो असमान बैंकों में बांटकर बैंक ए और बैंक बी में जमा करता। बैंक ए से ब्याज की दर है दस प्रतिशत, बैंक अच्छा समय है आठ वर्ष। चलिए बैंक बी से ब्याज की दर है बारह प्रतिशत और समय कितना है दस वर्ष। यदि दोनों बैंकों से एक समान ब्याज प्राप्त होता हो तो दस प्रतिशत ब्याज पर कितना धन लगाया गया बताइए। हम कर सकते हैं, पहला क्वेश्चन ही हमारा ऐसा ही था। टोटल कितना है आठ सौ रुपए, दो प्रिंसिपल में बांटा, पहले को P1 दूसरे को P2 माना, कोई दिक्कत नहीं। चलिए ए में आपको ब्याज की दर दस प्रतिशत मिल रही है और आठ वर्ष के लिए मिल रही है, तो हर साल दस प्रतिशत ब्याज है ए में और समय आठ वर्ष का है, तो दस प्रतिशत हर साल है, तो आठ साल में ब्याज कितना ले लोगे आप अस्सी प्रतिशत। तो इसका मतलब पहला वाला जो बैंक है जिसको ए नाम दिया है, जिसका प्रिंसिपल मैंने P1 माना है, उससे ब्याज मुझे कितना मिलेगा एटी परसेंट, और ये एटी परसेंट किसका होगा, जो हमारा प्रिंसिपल है आठ सौ में से जितना मैं जमा कराऊंगा उसका एटी परसेंट। चलिए दूसरे वाले बैंक में स्थिति क्या है, ब्याज की दर कितनी है बारह प्रतिशत और समय कितना है दस वर्ष, तो हर साल बारह प्रतिशत मिलेगा, दस साल तक मिलेगा, तो आप ब्याज कितना ले लोगे, ब्याज ले लोगे आप एक सौ बीस प्रतिशत। एक सौ बीस प्रतिशत ब्याज आप लोगे किस पर, जितना उस बैंक में जमा कराओगे मूलधन प्रिंसिपल उसी पर। तो इसका मतलब वो P2 मान रखा है हमने, तो ये एक सौ बीस प्रतिशत मिलेगा किसको आपका, जो P2 जो मूलधन है उसका आपको एक सौ बीस प्रतिशत ब्याज के तौर पर मिलेगा। प्रश्न के अनुसार दोनों क्या है बराबर, तो कर लिए बराबर, बस आ गया अब तो हमारा आंसर।
कैंसिल हो रहा है बिल्कुल, तीन और ये कितना दो। तो मैं देख सकता हूँ P1 पहली बैंक ए बैंक जो है उसके लिए मूलधन बटा P2 दूसरी बैंक बी बैंक जो है उसके लिए मूलधन, इनका अनुपात देखूं तो इनका अनुपात आ रहा है आपके पास कितना, तीन बटा दो। ठीक है यहाँ तक। तो अब हमें पता है रेशियो एंड प्रोपोर्शनल अनुपात समान अनुपात के नियमानुसार टोटल प्रिंसिपल कितना है आठ सौ रुपए। तो नीचे इस प्रिंसिपल को दो भागों में बांटा गया है तो इसके 800 के नीचे आ जाएगा दोनों भागों के अनुपातों का टोटल, क्योंकि ये 800 रुपए टोटल है। तो तीन और दो का टोटल कितना, पांच। फिर मल्टीप्लीकेशन में आएगा जिसके बारे में आपको पूछ रहा है, आपको पूछ रहा है कि 10% ब्याज पर कितना धन लगाया गया। 10% वाला अगर मैं देखूं तो कौन सा बैंक है, 10% वाला बैंक है आपका पहला, तो P1 का मान निकालना है जो कि कितना है तीन, तो गुणा में कर लेते हैं तीन, कैंसिल कर सकते हैं इसको। ठीक है, कितनी बार जा रहा है, सबसे पहले एक बार, कितना बचा आपके पास, ये रह गया तीन, तो कितना हो गया ये तीस, तो अब चला गया कितना छह बार। तो सोलह का तीन से कर लेते हैं, चार सौ अस्सी रुपए हमारा आंसर होगा, जो कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर एट से हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.